नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel R K coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम लोग science सीरीज का सेकेंड पार्ट देखने वाले हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि विद्युत बल्ब का तंतु निम्न का बना होता है, टंगस्टन का, तांबा का, लेड का, एल्यूमिनियम का। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और I think अगर आपने एग्जाम दिए होंगे तो ये क्वेश्चन आपको पता होगा कि कितना इंपॉर्टेंट जो है बनता है, ठीक है। तो टंगस्टन का बना होता है, किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। विद्युत बल्ब का तंतु जो जलता है ना मेरे दोस्तों, वही है तंतु, और वो किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाहन के पहियों में खांचे को बनाया जाता है ताकि, खांचे क्यों बने होते हैं? चाहे आप वाहन के पहिए देख लो या चप्पल के नीचे भी आप लोग देख ले सकते हैं, अपने स्लीपर के नीचे आप लोग देख सकते हैं कि खांचे बने होते हैं। क्यों बने होते हैं? घर्षण में, में वृद्धि के आ, हो, घर्षण हट जाए, घर्षण एक समान हो या घर्षण कम हो, किस कारण से ये बने होते हैं? ये होते हैं घर्षण को बढ़ाने के लिए। किसके कारण? घर्षण को बढ़ाने के कारण। हम जो है चल पाते हैं, हम चल पाते हैं किस कारण से? घर्षण के कारण से चल पाते चल पाते हैं, ठीक है। वाहन चल पाते हैं किस कारण से? घर्षण के कारण ही वाहन जो है चल पाते हैं, ठीक है। तो वाहन के पहियों में खांचे किस कारण के लिए, किसके लिए बनाए जाते हैं? घर्षण में वृद्धि हो इसलिए बनाया जाता है। नेक्स्ट है कि विलीन रूप में पाचित भोजन CO2 और नाइट्रोजनी व्यर्थ के परिवहन का कार्य रुधिर के खालिस्तान द्वारा किया जाता है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि आपका अगर बचा हुआ भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन और व्यर्थ पदार्थ का परिवहन रुधिर के किस भाग यानी कि ब्लड के, खून के किस भाग के द्वारा किया जाता है? प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी या लसिका। तो ये सभी किसके भाग है? ब्लड के, ठीक है। तो ये किसके द्वारा किया जाता है? प्लाज्मा के द्वारा किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। बचा हुआ भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, व्यर्थ पदार्थ जो होते हैं इनका ट्रांसपोर्टिंग ट्रांसपोर्टिंग कौन करता है? प्लाज्मा करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न प्रदत्त सूची में से उस वस्तु का चयन करें जो प्राकृतिक संसाधन नहीं है। मेन चीज आपको बताना है कि प्राकृतिक संसाधन कौन सा नहीं है। बिजली, जल, वायु, मृदा। जल भी प्राकृतिक संसाधन है, वायु भी और मृदा भी। सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी है जो मानव द्वारा बनाई जाती है, ये प्रकृति के द्वारा नहीं बनती मेरे दोस्तों। किसके द्वारा बनाई जाती है? मानव के द्वारा बनाई जाती है, हमारे द्वारा बनाई जाती है। नेक्स्ट वीडियो है, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय खालिस्तान से बना होता है, उपरोक्त में से कोई नहीं, संयोजी ऊतक, पेशी ऊतक, तंत्रिका ऊतक। तो हृदय किससे बना होता है? मस्कुलर टिश्यू, पेशी ऊतक से बना होता है। संयोजी ऊतक, ब्लड की अगर बात हम करें तो ब्लड क्या होता है? संयोजी ऊतक होता है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी एक यूकैरियोटिक कोशिका नहीं है? कवक की बात करें, पशु की बात करें, पौधों की, पौधे की बात करें, जीवाणु की बात करें, मेरे दोस्तों इसमें लास्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, फोर्थ बैक्टीरिया। देखो बैक्टीरिया या तो वायरस होगा या बैक्टीरिया, दोनों क्या होते हैं? प्रोकैरियोटिक होते हैं। कौन से होते हैं? प्रोकैरियोटिक होते हैं। लेकिन यूकैरियोटिक में आपका कवक आ जाता है, आपका एनिमल्स आ जाते हैं, आपके पौधे आ जाते हैं, ये सब किसके किसके अंतर्गत आ जाते हैं? यूकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत। और जो बैक्टीरिया है और जो वायरस है वो किसके अंतर्गत आते हैं? प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंतर्गत आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्न में सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन। सबसे बड़ी कोशिका नॉर्मल सा क्वेश्चन है, गाल की तंत्रिका, पेशी या अस्थि। तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? गाल, यानी कि नर्वस, नर्वस सेल जो है ये सबसे बड़ी कोशिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घरेलू फिटिंग में उपयुक्त होने वाले सभी बिजली के तारों पर एक प्लास्टिक कवर चढ़ा होता है, क्यों प्लास्टिक कवर क्यों चढ़ा होता है? विद्युत के अर्धचालक होते हैं, विद्युत के कुचालक होते हैं, स्थायी होते हैं, विद्युत के सुचालक होते हैं। मेरे दोस्तों प्लास्टिक कवर क्या होते हैं? विद्युत के कुचालक होते हैं जो हमें करंट लगने से बचाते हैं, इसीलिए तो सभी तारों पर क्या होता है? प्लास्टिक का कवर चढ़ा होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नदी के किनारे खड़ा व्यक्ति पानी में एक मछली देखता है, उसे मछली कैसी दिखेगी ये आपको बताना है। उसे उसी गहराई पर लेकिन मूल स्थिति से दाईं ओर, अपनी मूल स्थिति पर, मूल स्थिति से ठीक ऊपर, मूल स्थिति से ठीक नीचे। जब भी आप पानी में किसी वस्तु को देखोगे, जब भी आप पानी में किसी वस्तु को देखोगे, मछली को देखोगे, किसी भी वस्तु को, तो वो क्या करेगी? अपनी मूल स्थिति से थोड़ा सा ऊपर दिखाई देती है। क्यों दिखाई देती है मेरे दोस्तों? अपवर्तन के कारण दिखाई देती है। किसके कारण? अपवर्तन, प्रकाश के अपवर्तन के गुण के कारण ही कोई वस्तु ऐसी दिखाई देती है। तो यहाँ पर आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा कि वो क्या होती है? मूल स्थिति से ऊपर दिखाई देती है। नेक्स्ट है, कौन सा यौगिक एक अम्ल नहीं है? H C L gas, H C L विलयन, N H four O H विलयन या एन एच थ्री गैस। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा, एच सी एल गैस एक अम्ल नहीं होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिकांश जीवाश्म ईंधनों में क्या होता है? अपभ्रंश होता है, स्वतः दहन होता है, विस्फोट होता है या त्वरित दहन रैपिड कंबशन हो जाता है। तो इसमें भी आपका फोर्थ ऑप्शन राइट होगा, रैपिड कंबशन होता है। अधिकांशतः, सभी नहीं बोला मेरे दोस्तों, अधिकांशतः जो जीवाश्म ईंधन होते हैं, फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, इसमें क्या होता है? त्वरित दहन, रैपिड कंबशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा घर्षण द्वारा आवेशित नहीं किया जा सकता? एक कॉपर की रॉड को, एक ग्लास रॉड को, एक प्लास्टिक कलम को, एक फुलाया हुआ गुब्बारा। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा, कॉपर की रॉड को घर्षण के द्वारा हम आवेशित नहीं कर सकते।
गुणसूत्र इनमें स्थित होता है गोल्जी का, नाभिक, रसधानी, लवक। किसमें होता है गुणसूत्र? गुणसूत्र होता है मेरे दोस्तों नाभिक में, न्यूक्लियस में होता है गुणसूत्र। गोल्गी बॉडी को हम लोग क्या कहते हैं? यातायात प्रबंधन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? यातायात प्रबंधन हम इसे कहते हैं गोल्गी बॉडी को। लवक आपको पता होना चाहिए, लवक प्लांट्स में पाए जाते हैं, आपने सुना होगा हरित लवक, वर्णिक, अवर्णीय लवक, इसके बारे में हम लोग बाद में देखेंगे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौसम विभाग ने एक दिन भारी तूफान और बिजली का पूर्वानुमान किया था और राधा एक छाता लेकर बाहर जाना चाहती थी, लेकिन उसे सलाह दी गई थी कि वह उसे न ले जाए। क्यों? छाता लेकर बाहर जाने को मना कर दिया गया किसे? राधा को। लेकिन क्यों कहा गया? ऑप्शन है आपके पास, बादलों से विद्युत विसर्जन छाते के धातु भागों तक आ जा सकता है, वह पकड़ने में फिसलने वाला हो सकता है, आ, उस पर जंग लग सकता है, छाता उड़कर दूर जा सकता है। मेरे दोस्तों सबसे पहला सटीक आंसर ये है कि बादल क्या, बादलों से जो विद्युत निकलती है, बिजली जो कड़कती है, तो इससे धातु के भाग तक जो है वो बिजली का करंट जो है आ सकता है, ठीक है। चलिए, विद्युत फ्यूज खालिस्तान जोड़ा जाता है ऊर्जा मीटर के आसपास, विद्युत मन, विद्युत मय तार द्वारा पर या उदासीन तार पर या भूतार पर। तो इसमें आपका सेकेंड ऑप्शन जो है ऑन द लाइव वायर, विद्युत फ्यूज कहाँ जोड़ा जाता है? ऑन द लाइव वायर पर। प्लास्टिक की थैलियां को ना कहे और कपड़े को हाँ, क्या बोला है क्वेश्चन, क्या बोल रहे हैं कि प्लास्टिक की थैलियां, प्लास्टिक की थैलियां को ना कहे और कपड़े के बैग को हाँ, एक कहे क्यों? प्लास्टिक लकड़ी के कठ लुगदी से बनी होती है। सेकेंड ऑप्शन है प्लास्टिक के थैली जैव निम्नीय होती है, प्लास्टिक अजैव निम्नीय होती है और प्लास्टिक रसायनतः अभिक्रियाशील होती है। इसलिए थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा कि plastic are non by biodegradable. Plastic जो है ये सड़ती गलती नहीं है, प्लास्टिक अजैव निम्नीय होती है और जो हमारे पर्यावरण को, वातावरण को नुकसान पहुंचाती है। इसलिए कहते हैं कि प्लास्टिक की थैली को ना बोले और किसके थैली को हाँ बोले, कपड़े के बैग को हाँ बोले। मृदा की तैयारी करने के उपरांत इस कृषि अभ्यास का अनुसरण किया जाता है। सिंचाई, खरपतवार नाशकों व कीटनाशकों का छिड़काव, बुआई, खाद व उर्वरक डालना। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि जब आप मृदा अगर मिट्टी तैयार कर ली तो इसके बाद बुआई की जाती है। नॉर्मल सा क्वेश्चन है। पौधे के सभी भागों का सबसे बाह्य आवरण निम्न से बना होता है: फ्लोएम, विभज्योतक ऊतक, त्वचीय ऊतक या जाइलम। तो ये बना होता है किसका? त्वचीय ऊतक का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवजात शिशु निम्न के कारण अपना भार दो माह में दो गुना कर लेता है। मेरे दोस्तों, अत्यधिक खाने के कारण, शरीर की कोशिकाओं की संख्या में वृद्धि के, के कारण, वसा में वृद्धि के कारण, दूध में प्रोटीन के कारण। तो इसमें सेकंड ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, शरीर की कोशिकाओं में अत्यधिक वृद्धि के कारण नवजात शिशु जो है अपना भार जो है नवजात शिशु का भार जो है दो किलोग्राम बढ़ जाता है। उस एक कवक का नाम बताइए जो भंडारित अनाज को प्रभावित करता है। न्यूरोस्पोरा, ब्रैकेट फंगस, एस्परगिलम्स या एगेरिकस। तो इसमें थर्ड ऑप्शन आपका राइट होगा, एस्परगिलम्स जो है ये क्या करता है? भंडारित अनाज को प्रभावित करता है, खराब करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से उत्पादक को चिन्हित करें। घास, जीवाणु, टेड्डा या मशरूम। उत्पादक मेरे दोस्तों घास, फर्स्ट ऑप्शन आपको खाद्य श्रृंखला आपने पढ़ी होगी, खाद्य श्रृंखला आपने देखी होगी, तो इसमें सबसे पहला वाला जो होता है उत्पादक वो क्या होता है? घास होता है। भारत में तेल कुएं कहाँ पाए जाते हैं? गोवा, कर्नाटक, उड़ीसा या आसाम। भारत में तेल के कुएं आसाम, सबसे पहला, सबसे पहले तेल यहाँ पर ही पाया गया, आसाम डिगबोई में जो है यहाँ पर तेल पाया जाता है। बात करते हैं प्रकाश अपवर्तन निम्न के लिए उत्तरदायी होता है। छाया के निर्माण, तारे का टिमटिमाना, प्रकाश के नीले रंग या इंद्रधनुष। तो प्रकाश के अपवर्तन की बात करें तो इसके कारण तारे जो है टिमटिमाते हैं। और मैंने प्रकाश के अपवर्तन की बात अभी आपको बताई थी कि मछली थोड़ी सी पानी में ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, ये भी किसके कारण होता है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। इंद्रधनुष बनना वर्ण विक्षेपण का काम होता है, किसके कारण? प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होना इंद्रधनुष का निर्माण करता है। तो ये फैक्ट आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। एक लोलक आठ सेकंड में साठ बार दोलन करता है, इसकी समयावधि कितनी होगी? तो ये होगा इसकी समयावधि, फोर्थ ऑप्शन राइट हो जाएगा, 0.13 सेकंड। इसमें क्या करना है आपको, एट को 60 से डिवाइड कर लीजिए मेरे दोस्तों, आपका आंसर आ जाएगा 0.13 सेकंड लगभग में। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस इनमें संग्रहित होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस की अगर बात करें कि प्लास्टर ऑफ पेरिस को इनमें संग्रहित करते हैं धातु पात्र में, नमीरोधी पात्र में, रोधी पात्र में या शीशे के पात्र में। तो ये सेकंड ऑप्शन आपका राइट होगा, मॉइस्चर प्रूफ कंटेनर में प्लास्टर ऑफ पेरिस को संग्रहित किया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर हमारे SCIENCE के जो क्वेश्चन थे वो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ वीडियो जो है आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ दिल से लाइक कीजिएगा और इसके साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें और भी मज़ेदार टॉपिक हम आपके लिए लेकर आएंगे। mp constable के एग्ज़ाम में जीके, एमपी जीके जितने भी टॉपिक आपके लिए आ, बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।